Good morning friends, online learning channel में आप सभी का स्वागत है। सौ शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। आज देश कोरोना की दूसरी लहर के कारण युद्ध स्तरीय संकट के दौर से गुजर रहा है। इस स्थिति में डूबती सांसों के बीच प्राणों को बचाना ही हमारा एकमात्र ध्येय होना चाहिए, लेकिन इसके पश्चात बचा ली गई और बड़ी संख्या में उजड़ गई जिंदगियों को वापस पटरी पर लाने की अहमियत से भी इनकार नहीं किया जा सकता। हालांकि कोरोना के आने के पहले भी हमारे हालात कुछ अच्छे नहीं थे। भारतीय अर्थव्यवस्था पिछले कई दशकों की अपनी सबसे लंबी मंदी के दौर से गुजर रही थी और फिर विरासती समस्याएं तो थी ही, मसलन रोजगार सृजन की धीमी दर और कामगार तथा कार्यस्थलों की स्थिति में सुधार के प्रति राजनीतिक प्रतिबद्धता का अभाव। सच कहें तो बगैर किसी सामाजिक सुरक्षा के कामकाजी वर्ग का एक बड़ा तबका किसी आकस्मिक संकट का सामना करने की स्थिति में नहीं था। इन सबके बावजूद धीमी रफ्तार से ही सही, देश का आर्थिक विकास तो हो ही रहा था। अर्थशास्त्रियों के आकलन के हिसाब से एक साल में करीब पाँच करोड़ लोग न्यूनतम मजदूरी आय सीमा तीन सौ पचहत्तर रुपये प्रतिदिन के ऊपर आ जाते, लेकिन इस महामारी ने न केवल ऐसा नहीं होने दिया, बल्कि इस आय सीमा से ऊपर के करोड़ों लोगों को नीचे भी धकेल दिया। आज जब देश की अट्ठानवे फीसद आबादी फिर से किसी न किसी प्रकार की तालाबंदी के साए में आ चुकी है, तो सरकार का पहला और सबसे बड़ा दायित्व पिछले साल की त्रासदी की पुनरावृत्ति को रोकना होना चाहिए। हालांकि आय में गिरावट चौतरफा हुई, फिर भी महामारी की मार गरीब घरों पर ज़्यादा पड़ी है। Centre for monitoring Indian economy के अनुसार गत वर्ष अप्रैल और मई के महीनों में सबसे ज़्यादा गरीब बीस फीसद परिवारों ने कुछ भी नहीं कमाया था।
जबकि समृद्ध परिवारों की आमदनी में गिरावट महामारी पूर्व की तुलना में एक चौथाई से भी कम हुई थी। साथ ही मार्च अक्टूबर के दौरान सबसे गरीब दस फीसद परिवारों को पंद्रह हज़ार सात सौ रुपये प्रति परिवार के हिसाब से नुकसान हुआ। यह रकम उनकी दो महीनों की आय से कुछ ज़्यादा ही है। जहां नौकरियां बची रही या फिर वापस मिल गई, वहां भी आमदनी पहले जैसी नहीं रही। बदतर होते हालात का एक अहम पहलू था लोगों की आय में आई भारी गिरावट। परिवारों ने कम खाना खाकर, उधार लेकर और परिसंपत्तियों को बेचकर इस संकट से जूझने की कोशिश की। सरकारी राहत से संकट के सबसे भयानक रूपों से बचाव तो हुआ, लेकिन सहायता के उपायों की पहुंच अधूरी रही और कुछ सबसे कमज़ोर वर्ग उनसे वंचित रहे। जाहिर है कि देश में अतिरिक्त सरकारी सहायता की अभी दो कारणों से तत्काल आवश्यकता है। पिछले वर्ष के दौरान हुए नुकसान की भरपाई और दूसरी लहर के आशंकित प्रभाव से बचाव के लिए। इस संबंध में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत सभी लाभार्थियों को भारत सरकार लगातार अन्न और दालें उपलब्ध कराने का बेहद ज़रूरी काम कर रही है। इस कार्यक्रम को कम से कम इस साल के अंत तक जारी रखने की ज़रूरत है। जून 2021 के बाद इसे बंद कर देने से हालात संभल नहीं पाएंगे और किए किराए पर काफ़ी हद तक पानी फिर जाने की जाने करने की आशंका रहेगी। यथासंभव अधिक से अधिक खस्ताहाल परिवारों को तीन महीने के लिए पाँच हज़ार रुपये नकद दिए जाने चाहिए। देखा जाए तो मनरेगा ने ग्रामीण क्षेत्रों में सुरक्षा कवच के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप किन विषयों पर डिक्टेशन चाहते हैं ये भी हमें बताएं। धन्यवाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।